नमस्कार दोस्तों स्वागत है और एक नई वीडियो में आज हम आज शिवरात्री और मेरे सभी भीवर्ष को शिवरात्री के धेर सरी शुप कामना है दोस्तों पूरे देश भर्ष में नहीं बलकि पूरे बिश्व में अनोखा है सभी मंदिरों में सुबसी भक्तों का भीर लगा हुआ है लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी मंदिर दिखाने जा रहा हूँ जो सिव भर्ष में नहीं बलकि पूरे बिश्व में अनोखा है कहां पर है ये मंदिर कैसी है तो चलिए सब मैं दिखाता हूँ आज की इस विडियो में ये है तिलिंगा मंदिर जो बॉर्डवी टाउन विलेज में इस्थित है उपरी असाम में ये सुन्दर चाय बगानों से घेरा है बॉर्डवी नजदी की शहर तिनसुकिया या दुलियाजान से सडक मार्क से बॉर्डवी पहुंचा जा सकता है इसकी नजदी की हावाई अड़ा है डिबरुगर तिनसुकिया टाउन से बॉर्डवी की दूरी है 17 किलोमेटर और दुलियाजान से है 8 किलोमेटर इसकी नजदी की गाउं है केहांग, हुगरीजान, मौनकुर सिटी स्टेट, वर्जान गाउ, बिसफुटिया गाउं और साउताल बस्ती यह है बॉर्डवी रोड यह रेल मर्ग से भी जुरा हुआ है और यह एक छोटी सी स्टेशन है जहांपर लोकाल ट्रेंड रुखती है और इस स्टेशन का नाम है बॉर्डवी रोड यह है बॉर्डवी बजर और यहांपर सबता ही एक हार्ड भी बैटता है 2011 के जन गनना के हिसाब से बॉर्डवी के पॉपूलिशन है सिर्फ 2000 लेकिन अब इसकी संखा कफी बढ़ चुका है यह है बॉर्डवी का हाई स्कूल और यह है हायर सेकेंडरी स्कूल बॉर्डवी की चारो और चाय बगान के बीच इस्तित है इस मंदिर का आप आकार देखिए घंटी के आकार से बना यह एक शिव मंदिर है और इसी मंदिर में घंटी चराने का रिवाज है तिलिंगा अर्थाहत बेल या घंटी के यह जिसे लोकल एसमिस लेंग्वेज में तिलिंगा कहा जाता है परिसर के बाहर सरक के दोनों ही और आपको ठेर सारे दुकान मिल जाएंगे जहां पर पूजा के समगरी बिक्री की जाती है इनी जगा से आप इस तरह के पूजा के थाली लेकर आप मंदिर में प्रवेश करें आप पूजा आर्चना कर सकते हैं क्या क्या दाम का थाली है यहां पर ? जैसी आप गाड़ी या बाइक स्कुटी या पैधल चलकर आए आप देखेंगे सारे दुकान दर बहार निकलकर आपको बुलाते रहेंगे तक ही आप उनकी दुकान में जाय को जाके समगरी ले यहां के दुकान में खास करके महिलाई काफी जादा है काफी महिलाई यह दुकान चलाते है आप देखिए इस तरह सपने कस्तुमा को बुलाते रहते हैं पुजा के हर तरह का चीज़ आपको यहां पर मिल जाई है इस मंदिर परिशर में आप जूता चपल लेकर प्रवेश नहीं कर सकते हैं इसलिए आप जिस दुकान से समान लें उसी दुकान में आप अपने जूता चपल छोड़ सकते हैं इसके बाद यह मुठ्य प्रवेश द्वार से आप मंदिर में प्रवेश करें मंदिर में प्रवेश करने के बाद आपको आपने हाथ पैर धोने के लिए भी आपे पानी की सूव अंदवस्त है और उसके बाद ही आप यहाँ से मंदिर में प्रवेश करें अब दिन के 11 बाद चुक है इसलिए भीर थोरी सी कम है लेकिन सुवज से काफी ज़्यादा भीर था यहाँ शिप पुजा के आप सर पर यहाँ देखिए पुरुश और महिला के लिए अलग-अलग रस्ते बना दिये गाया है जहां से आप प्रवेश करें यह है मंदी का प्रवेश आम दिनों में इसी जगा पर आपके लाइन बन जाते हैं और जिसी से लाइन बनाकर आप यहाँ आकर पंडीजी से पुजा करवा सकते हैं लेकिन आप जब की शिब रत्री है और शिब रत्री में भीड के कारण यहाँ इस तरह से रस्ता बना दिया गया है जहां से आप आए और यहाँ आकर आप तुजा आर्चना कराएं यहां के खस बत यह है कि अप साल के जबी भी आए अपको यहाँ पंडीजी मिल जाएंगे और पंडीजी से आप यहाँ पे तुजा आर्चना कराएं यह वही इस्थान है यह शिब लिंग है और उसी पर ही दूट पानी चराए जाता है और शिब जी का आरधना की जाती है आप लोग कि दर से आए लगा कहां से दूर दराज से लोग साल पर यहां पर आते रहते हैं खास करके किसी भी सोंबार को भक्त का बहुत जादा यहां पर भीर होता है पुजा अर्चना करने के बाद आपको पंडीजी आपको सारे बीधी बता देंगे आप धागा को मन का म प्राप्थी के लिए यहां पर इस तरह से आप धागा बान सकते हैं पंडीजी से पुजा करवाने के बाद आप जो भी दिया बत्ती है वो दिया बत्ती आप इस जगा परा कर प्रजुलित कर सकते हैं जैसे कि सभी भक्त कर रहे हैं पुजा के बाद नारियल को इस जगा पर आप खोरे और नारियल का एक हिस्सा आप यहां छोड़ दे और एक हिस्सा आप अपने साथ प्रशाद की रुप में ले जाए यह वही पीपल का पेर है जिसकी नीचे से शीव लिंग प्रकट हुए थे और यहीं पर ही शीव जी के आरधना की जाती है चलिए मैं आपको आप भोले बाबा का दर्शन करवाता हूँ जो पीपल पेर की नीचे भोले बाबा को प्रप्ती हुई थे और तब से इस भोले बाबा का यहीं पर ही आरधना की जाती है यह जितने सारे घंटी है यह सभी भक्तों ने बांधे है मनित अनुसार फक्त अपने मन का मना के पूर्टी के लिए यहाँ पर घंटी बांधेते है और लोग अपने मन का मना पूरी होने पर भी इसी मंदिर में दुबारा आते है यहां घंटी की गुंजों से उत्पन होने वाली तारंग लोगों में साकरत्मक उर्जा का संचार करता है इस तरह से आप लाल धागे के साथ घंटी यहाँ पर कहीं पर भी आप बांद सकते हैं अब मैं बताता हूँ इस मंदिर की एकिहसी कहानी क्या है 1965 में जब एक मजदूर इसी जगा पर बगान में काम कर रहे थे तभी आचाने उनको इस पीपल पेर के नीचे एक शीव लिंग प्राप्त होता है और फिर उन्होंने बगान मालिक को इसके बारी में जान करी देते हैं और फिर तब से यहाँ पी पूजा अर्चना की हो जाती है रमय के साथ साथ इस मंदिर का नेनमान होता है और धीरे धीरे यह मंदिर इतना ज़्यादा प्रशिद्य हो चुका है कि पूरी बीश्य में यह एक अनोखा मंदिरे जहाँ पर इतने सारे घंटी लगाए जाती है इधर अब देखें चारों और आपको सिर्फ घंटी और घंटी ही मिलेंगे शुरुआत की दिनों में इस पेड के टहनियों पर घंटी बांद दिया जाता था लेकिन लोग इतने ज़्यादा घंटी बांद लग गया थे कि पेड के टहनिया टुपने लग गयी थी दूद, पानी चरा दे जड़ाती इस पेड का भी स्थिती बहुत ज़्यादा खराब हो चुका था उसके बाद सी इस पेड़ में और घंटी बांदने की जो रिती रिवाज था उसे बन कर दिया गया है और मंदिरपड़िसर्ग के चारों और ऐसे स्थन बना दिये गया है जहाँ पर आप ये घंटी बांद सकते हैं जैसे कि आप यहाँ पर देखें हैं और पूराने हो जाने यहई पर घंटियों का यही पर ही रख दिया जाता है अब देखिए एक दो 2000 दो हाजानी के लाखो कोロरों की हिसाफ से यहां पर घंटी है यह सब चड़ाया गया है अलग-अलग अकार के आप घंटी देख सेकते हैं सभी वक्त अपने अपने समत के अनुजाई यहाँ पर घंटी चराते हैं यह पर यह देखिए हमारे आसाम के भाई लोग टेडिशनल ड्रेस के साथ मंदिर में आया है अच्छा पहले भी आये थे ना किया अप सभी एकी जगह से हैं कैसा मैं से सो रहा है यहां कर बहुत अच्छा भी तक नहीं किये ना भी आप अप पुजा के लिए जा रहे हैं इस तरह भी देखिए आप कितने सारे घंटी रखे हुए हैं जहां शीव जी हो वहां पर नंदी भी उपस्तित हो जाते हैं और पुजा अर्चना के बाद मंदिर के बाहर आते ही यह दिन दुख्यों को मदद करना अपना पूलें इसी रस्त से आगे जाने पर आपको मिलेगा दुलिया जन शहर सामने जो आपको यह गेट दिख रहा है उसके आगे से आजाता है डिब्रुगर डिस्टिक जबकि यह तिलिंगा मंदीर आता है तिंसुगय डिस्टिक में आपको में आपको मंदीर का तस्वीट चाहिए और इस तरह के पूजा के सभी समगरिया पर लिए लड़ा आप कहां से आ है इस मंदिर दर्शन करने के लिए अच्छा तो यह दादा है गौहाटी से अपका नाम क्या है अभी आप ठालीले ने आई यहां पर पूजा के तो देके गौहाटी से भी भग यहां पहुंचे है और यहां सब पूजा के सामगरी लेकर पूजा करे अब यहां पर है और यह सब पूजा समझ ली है यहां पर इस तरह आपको छोटे-छोटे स्टॉल मिल जाएंगे यहां पर चाह नस्ता बगरा करने के लिए जो टेडिशनल स्टूइट से वह भी आपकी यहां पर मिल जाएंगे कि यह मंदिर टिस्टिक रोड के एकदम घरीव है जिसके कारण यहां पर काफी फीर भर लगा रहता है क्योंकि तिन्सुक्या और बिलियाजन के बीच आने जाने वाले जितनी भी गड़िया है वो इसी मार्ट से ही चलता है यहां के चाए बगन का यह हरी अली आपका मौन मोह लेगा पूजा करके जब आप बाहर आएंगे तो यहां चाए नस्ता करने के लिए छोटे-छोटे स्टॉल लगे हुए है वहां पर आप चाए नस्ता कर सकते हैं और इस से थोरी से आगे आप जाएंगे तो बॉर्डवी जो टाउन विलेज है वो आपको मिलेगा वहां पर भी कई सार है छोटे-छोटे स्टॉल आपको मिल जाएंगे चाए नस्ता बगरा करने के लिए तो वीडियो के आप में यहीं पर समाप्त करने जाता हूँ आशा करता हूँ कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आया और आप भी जब भी सुविदा हो तो आप इस मंदिर का दर्शन करने ज़रूर आए हर हर महादेब झाल झाल